Hello friends, आप सबका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ronit HSSC में कॉलेज और यूनिवर्सिटी एग्जाम से जुड़ी हुई पांच नई अपडेट के साथ। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके result, date sheet, reappear form, आपके एग्जाम ऑनलाइन होंगे या फिर ऑफलाइन, और आपका जो टाइम टेबल है आपके एग्जाम पैटर्न के साथ कि आपका कितने घंटे का पेपर होगा। तो फ्रेंड्स, क्या कुछ अपडेट आई है, सभी अपडेट अलग अलग यूनिवर्सिटी की तरफ से हैं। तो अगर आप भी एक कॉलेज स्टूडेंट है, फिर चाहे आप B A, B S C, B com, M A, M S C, M com किसी भी कोर्स से हैं, तो आप अपना डाउट है नीचे कमेंट कर सकते हैं, नेक्स्ट वीडियो आपकी कमेंट्स पर बनेगी। तो फ्रेंड्स, क्या कुछ अपडेट आई है, चलिए शुरू करते हैं बिना वक्त जाए के हुए आज की हमारी ये वीडियो। तो सबसे पहली अपडेट हम देख लेते हैं क्या कुछ अपडेट है। फर्स्ट अपडेट है हमारी igu मीरपुर की तरफ से, इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर की तरफ से क्या कुछ नई अपडेट आई है यूनिवर्सिटी की तरफ से। तो अगर बात करें कि igu की तरफ से आज जो फॉर्म भरने के, रीअपियर फॉर्म भरने की आज लास्ट डेट है, रीअपियर फॉर्म भरने की पाँच तारीख लास्ट डेट है यूनिवर्सिटी की तरफ से। तो पाँच से पाँच तारीख तक आपकी विदाउट लेट फीस फॉर्म भरने की लास्ट डेट है। फिर आपकी पाँच तारीख से लेकर और फिर आपकी चलने वाली है बारह तारीख तक पाँच सौ रुपये लेट फीस के साथ आपके रीअपियर के फॉर्म चलेंगे। तो आज अगर आपने आपके second, fourth and sixth semester, even semester में यूजी या फिर PG, second, fourth, sixth, eighth and tenth किसी भी सेमेस्टर में इवन सेमेस्टर में रीअपियर है तो आज अपना फॉर्म है आप फिल कर सकते हैं विदाउट लेट फीस के साथ। आ, और फिर आज के बाद आपकी छः से और बारह तक आपकी लेट फीस लगेगी पाँच सौ रुपये। इसके बाद नेक्स्ट अपडेट है, नेक्स्ट अपडेट क्या कुछ है हमारी, नेक्स्ट अपडेट है कि cdlu में डिस्टेंस की परीक्षाएं जो है वो कल से शुरू हो जाएंगी, यानी छः तारीख से आपके डिस्टेंस के जो एग्जाम है वो शुरू हो जाएंगे चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी में। अगर बात करें आपके रेगुलर के एग्जाम कब होंगे इवन सेमेस्टर के सेकंड, फोर्थ एंड सिक्स्थ के, तो उसके एग्जाम आपके जो है जुलाई के सेकेंड वीक की डेट दी गई है यूनिवर्सिटी की तरफ से। तो जुलाई के सेकेंड वीक में चौधरी देवीलाल यूनिवर्सिटी के second, fourth and six semester के जो स्टूडेंट हैं उनका रिजल्ट, उनका जो एग्जाम है वो शुरू हो जाएंगे। अगर बात करूँ आपके रिजल्ट की, first, third and fifth semester का रिजल्ट कब आएगा, तो रिजल्ट के बारे में अभी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है। बाकी जो भी नई इन्फॉर्मेशन आएगी cdlu की तरफ से रिजल्ट को और डेट शीट को लेकर, तो आपको वीडियो मिल जाएगी। नेक्स्ट अपडेट की बात करें, नेक्स्ट अपडेट क्या कुछ है, नेक्स्ट अपडेट हमारी होने वाली है कॉलेजों में वार्षिक परीक्षा में के समय में हुआ फेरबदल। तो क्या कुछ अपडेट है, ये अपडेट है इंदिरा गांधी यूनिवर्सिटी मीरपुर की तरफ से। igu मीरपुर की तरफ से डेट शीट जारी की गई थी। डेट शीट में बताया गया था कि जो भी स्टूडेंट है, जिन स्टूडेंट्स के एग्जाम होने फर्स्ट सेमेस्टर के बचे हुए एग्जाम, उनका टाइम पीरियड दो घंटे का दिया गया था कि स्टूडेंट को दो घंटे में अपना पेपर सॉल्व करना होगा। लेकिन फिर अब टाइम टेबल उसमें टाइम मैनेजमेंट में जो है उसमें फिर से फेरबदल किया है यूनिवर्सिटी ने। अब दो की जगह फिर से तीन घंटे दिए जाएंगे स्टूडेंट के। जो भी स्टूडेंट अपने पेपर देने वाले थे फर्स्ट सेमेस्टर के बचे हुए, वो सभी स्टूडेंट को अब तीन घंटे मिलेंगे, पूरे तीन घंटे पेपर सॉल्व करने में। और पेपर जो पैटर्न रहेगा उसमें थोड़ा बहुत उनको जो है छूट दी जाएगी जो उनको सॉल्यूशन करना होगा पेपर का, क्वेश्चन का, क्वेश्चन पेपर का जो सॉल्यूशन करना होगा उसमें। तो फ्रेंड्स फिर से तीन घंटे आपको मिलने वाले हैं। तो क्या कुछ अपडेट हो गई हमारी? आपके रीअपेयर के फॉर्म की आज लास्ट डेट है without late fees igu Meerpur की। igu Meerpur के फर्स्ट सेमेस्टर के जो बचे हुए एग्जाम है उन्हें तीन घंटे मिलने वाले हैं और cdlu की डिस्टेंस के जो एग्जाम है वो कल से शुरू हो जाएंगे। अब बात करें नेक्स्ट अपडेट की। नेक्स्ट अपडेट क्या कुछ है? पीजी की परीक्षाएं ऑनलाइन होंगी या ऑफलाइन? kuk की अपडेट है कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की। लेकिन साथ ही मैं बात करूं तो सभी यूनिवर्सिटी की अपडेट होने वाली है, क्योंकि जो भी एग्जाम होने हैं उनमें लगभग जो डेट शीट जारी की गई है 50% डेट शीट में ये नहीं बताया गया है कि आपके एग्जाम ऑनलाइन होंगे या फिर ऑफलाइन। यूनिवर्सिटी बताती है कि आपके जो एग्जाम होने हैं उससे सात दिन पहले जो आपके एडमिट कार्ड में आपको बता दिया जाएगा आपके एग्जाम ऑनलाइन होंगे या फिर ऑफलाइन। जबकि कुछ एक यूनिवर्सिटी अपना पैटर्न भी साथ बता रही है और अपने जो एग्जाम शेड्यूल के साथ साथ एग्जाम कैसे होगा ऑनलाइन या ऑफलाइन वो भी साथ बता रही है। लेकिन जो कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी है उसमें पीजी के जो एग्जाम होने हैं उसके लिए डेट शीट जारी हो गई है, लेकिन ये नहीं बताया है कि उसके एग्जाम ऑनलाइन होंगे फिर ऑफलाइन। उसमें बताया गया है कि एग्जाम से सात दिन पहले आपको बता दिया जाएगा कि आपके एग्जाम ऑनलाइन होंगे या फिर ऑफलाइन। नेक्स्ट अपडेट क्या कुछ हमारी नेक्स्ट अपडेट हमारी है रिजल्ट को लेकर सात हज़ार स्टूडेंट्स परेशान। ये हमारी पंजाब यूनिवर्सिटी से अपडेट है कि जो भी स्टूडेंट उसमें स्टडी करते हैं उनका रिजल्ट अभी तक नहीं आया है, क्योंकि अब उसमें जो है एडमिशन होने हैं जो पंजाब यूनिवर्सिटी में जो दो अगस्त से उनके स्टूडेंट्स के कुछ कोर्सेज के एडमिशन होने हैं स्टार्ट, उसको लेकर अभी तक स्टूडेंट्स के रिजल्ट नहीं आए हैं। बहुत से स्टूडेंट्स को जो है जॉब वगैरह के फॉर्म भरने हैं तो उसको लेकर भी रिजल्ट आना बाकी है। रिजल्ट जब आएगा तभी वो जॉब के फॉर्म भर पाएंगे, लेकिन अभी तक रिजल्ट नहीं आ पाया है तो स्टूडेंट है जो अपना जॉब से रिलेटेड फॉर्म भी फिल नहीं कर पा रहे हैं। तो ये पांच अपडेट थी आज की आपके लिए। पांच अपडेटों में आपके क्या क्या अपडेट शामिल थी अगर फिर से मैं क्लियरली आपको बताऊं तो आपके रीअपेयर फॉर्म भरने की igu की आज लास्ट डेट है, आज पाँच तारीख है, पाँच तारीख तक लास्ट डेट है without late fees. With late fees बारह तक चलेंगे, लेट फीस आपकी पाँच सौ रुपये होगी। तीन घंटे आपको समय दिया गया है। फर्स्ट सेमेस्टर के जो भी स्टूडेंट है उनको cdlu के डिस्टेंस के एग्जाम कल से शुरू हो जाएंगे। पंजाब यूनिवर्सिटी में स्टूडेंट परेशान है क्योंकि उनका रिजल्ट नहीं आया है और पीजी के एग्जाम ऑनलाइन होंगे या ऑफलाइन कुरुक्षेत्र यूनिवर्सिटी की तरफ से। तो फ्रेंड्स ये पांच अपडेट थी आपके लिए। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपके कोई भी डाउट है नीचे कमेंट कर दीजिए। Thanks for watching, have a good day, wait for next video.